उत्तराखंड की उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में रेस्क्यू ऑपरेशन के सात दिन बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक मजदूरों को बाहर नहीं निकाला जा चुका है। वहीं अंदर फंसे लोगों के परिजनों में निराशा और गुस्सा झलकने लगी है। अलग अलग राज्यों के मजदूरों के परिजन उत्तरकाशी पहुँच रहे हैं। कई परिजन तो टनल के पास ही रात गुजार रहे हैं। झारखंड सरकार ने अपने राज्य के मजदूरों को निकालने के लिए स्पेशल आईएएस अधिकारी भुवनेश प्रताप सिंह को तैनात किया है। वो मजदूरों को बाहर आने के बाद उन्हें हवाई जहाज से वापस ले जाने के लिए तैयार हैं। अंदर मौजूद 41 लोगों में से सबसे ज्यादा 15 लोग झारखंड से हैं और उसके बाद 8 लोग यूपी के हैं। शुक्रवार को 41 में से दो लोगों की तबीयत खराब हो गई थी, जिसमें से एक को अस्थमा और दूसरे को डायबिटीज की शिकायत है। इन्हें फूड सप्लाई वाले पाइप की मदद से ही दवाइयां भेजी जा रही है। वहीं टनल में फंसे 41 लोगों के परिजन रेस्क्यू ऑपरेशन की सही जानकारी नहीं मिलने से अधीर हो रहे हैं। टनल में फंसे लोगों की उनकी परिजनों से बातचीत तो करवाई जा रही है, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन की सही तस्वीरें साफ नहीं की जा रही है। वहीं शुक्रवार का दिन भर रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर उलझन की स्थिति बनी रही।